इस स्वदन के समानी सबस्त्री मलकादिन खड़गेजी ने जब से राहूल गांधी का गुजरात राज्य का दोरा हुआ था और उस सब्वे उनके उपर पत्राओ हुआ इससे संबंधित मामले को इस स्वदन में उन्होंने उठाया है इसमें कहीं तो मत नहीं है जैसा कि मलकादिन खड़गेजी ने कहा कि स्री राहूल गांधी एक रास्टी नेता है रास्टी नेता है किसी राजनीटिक पार्टी के लेकिन इस सदन के एक सम्मानी तब संस्तरस्त दिये और मैं सदन को बतलाना चाहता हूँ चार अगस्ट 2017 को उन्होंने गुजरात का दौरा किया था और गुजरात का दौरा करने के पहले ही पहली अगस्ट को यह सूचना भी वहाँ पर भेजी जा चुकी थी कि चार अगस्ट को राहूल गांधी का दौरा वहाँ होगा और पूरा विश्तर्त कारक्रम राज्य कुलिस को 3 अगस्त 2070 को ही भेज दिया गया था यह भी सच है कि स्री राहुल गांधी को यस्पीजी की सुरक्षा प्राप्त है इसलिए स्री गांधी के गुजराद दोरे के नरधारित कारक्रम के संबंध में एडवांस सेक्योर्टी लायदन पहले ही कर लिया गया था सामानेटा जो भी यस्पीजी प्रोटेक्टी होता है उसमें एसल की कारवाई यानि एडवांस सेक्योर्टी लायदन की कारवाई पहले कर ली जाती है और इस एडवांस सेक्योर्टी लाइजन के दौरान यस्पीजी पूरा प्रशासन और वहां के बुलिस के सारे वरिष्ट अधिकारी और साथी साथ अन्ने भी कुछ वहां पर वरिष्ट अधिकारी मौजूद थे और एडवांस सेक्योर्टी लाइजन की जो रिपोर्ट प्राप्त हुई थी और इस्टेट इंटेलिजन्स की भी जो रिपोर्ट प्राप्त हुई थी उसके आधार पर राज्ये पुलिस ने उन सभी अफ्थानों पर जहां स्री राहुल गांधी को जाना था इस्टेटिक गार्ड रूट बंदोबस्त बोवाइल पेट्रोलिंग तथा कड़ी सुरक्षा के प्रबंद किये थे और राज्ये पुलिस द्वारा बुलेट रेस्ट्रेंड कार जिसे बी आर कार बोलते हैं अध्यक्षम हो रिया और उसके साथ साथ जैमर्स का की भी व्यो के छे आफस्स लगाए गए थे साथ इंस्पेक्टर्स थे सब इंस्पेक्टर्स 20 थे 20 थे 236 कॉंस्टिबिस थे और 134 की संख्या में स्टेट आर्म्ड पुलिस को भी तैनात किया गया था इसके अलावा इस बंदोबस्त को मजबूत करने के लिए अन इंत्याम जो भी आव थावर हेली पैट पर पहुँचकर त्री गांधी जो बियार कार होती हैं जिसे बुलेट रेस्टेंट कार बोलते हैं कि तरफ जा रहे थे तब ही उनके परसनल सेकरेट्री पियस ने हद तक्षेप करते हुए उन्हें आगे की यात्रा के लिए नान बियार यानि टोयटा फ नहीं माना यस्वीजी की अधिकारियों की बात को नहीं माना बल्कि अपने पियर्स की बात को और अध्यक्ष महडिया परंट यस्पीजी की आधिकारियों को मैं बढ़ाई देना चाहता हूं कि sbg का अधिकारियों ने प्रिजनसाप माइंड का परिषय देते हुए sbg ड्राइवर को non-bullet resistant कार को ड्राइव करने के लिए टैनाथ किया यानि जो दوسरे कार का ड्राइवर था उसको इनकी जो non-VR कार थी उसको ड्राइव करने के लिए हमारे एस्पीजी के अधिकारियों ने कहा क्योंकि एस्पीजी ड्राइवर अफेंसिब और डिफेंसिब ड्राइविं में ट्रेंड होते हैं जो कि वी वी आईटी सुरक्षा जूजियों के लिए या आवश्यक होता है और अधिक्स भोगया मैं यही रामकाली देना चाहता हूं शरण को आगे की सड़क की यात्वा के दोहां यस्पीजी सुरक्षा प्राफ्ति राहुल गांधी से मिलने के लिए लोगों से मिलने के लिए बार बार वहाहं से उतरते रहें तता सुरक्षा मांदन्नों का बराबर उन्हों ने उलंगन किया ऐसे अस्थानों पर भी रुके जो और ऐसे अस्थानों पर भी वह रुके जहां पर कि उनका कोई कारकंपूर नरधाली था ही नहीं उन अस्थानों पर भी वह रुके और दौरे के दौरान त्री राहुल गांधी तीन बज़ कर बीस मिनट पर धन अस्तल के समी सड़क के समी पिकट्टी हो गई थी स्री गांधी के भासन के दौरान दो दिरोद करता नारे लगाते हुए काले जंडे के साथ बाहर आए इन लोगों को तत्काल पुलिस ने रोक लिया यद्यप्या सभा 15 से 20 मिनट तक चलनी थी किन्त स्री राहूल गांधी के साथ-8 मिनट में ही थावर हेलिपैट के लिए निकल गए जब उनका कासिला लाल चौप को पार कर रहा है जब उनका कासिला लाल चौप को पार चामा तभी भीड में से किसी एक अध्यात यद्टी नहीं एक पत्थब का इससे बाएं दर्वाजे की खिर्की का सिसा जो नान पीजी के पीएसों के बाएं हाथ में चोट आई और अज्यक्श मोडिया इस संबन्धवे राज्य की ओर से अफ्थानी पुलिस द्वारा धनेरा पुलिस थाने में अपराज संश्चा 59 by 2017 के भारती गंडशंगिता की धारा तता इसकी जाच चल भी रही है जाच के दौरान एक व्यक्ति को गिरफतार भी गुजरात की पुलिस ने किया है जो अब भी जूडिसियल कस्टडी में न्याई खिरासत में अब भी वह व्यक्ति है इस घटना को गंभीरता से लेते हैं गुजरात के मुख्यमंत्री ने इस घटना के तभी सुझंगत पहुल पहुलिया की जाच कराने के लिए उसी दिन में अपर पुलिस महादिरेशक र अधिकारी को निक्त किया है पुरे मामले की जाच करने की इसरी गांधी को बुलेट रेस्टेंट कार का प्रयोग करना शाहिए था जो एक स्पीजी शुरक्षा प्राप्त व्यक्त के रूप में उनके द्वारा अपेक्षित अईसा करने पर इस घटना के सेक्योटी इंप् किया है हनेरा से प्रस्टान करने के बार अपने अगले कारकम के लिए भारा पहुचने पर यस्पीजी ने त्री गांधी को पुनह फिरसे त्री राहुल गांधी को बुलेट रेस्टेंट कार का प्रयोग करने की सलाह दुए गिन्त हुआ उससे भी ताहमत नहीं यहां पर कि शेक्यों की प्रोट्कॉल का वाइलेशन किया है सुरक्षा संबंधी सलाह को नजर अंदाज करते हुए वे फिर नान वियार पार्टी कार से ही गए उत्पन इस सिद्ध के दृशिगर्ट क्लोज प्रोटेक्शन टीम में स्वेम को खत्रे में डाल कर जो प्रोटेक्शन कि इस प्रकार के जो भी सेक्योंटी एडवाइडरी रही है तुरक्षा जो सलाह रहे हैं उसको बराबर नजर अंदाज करते रहे हैं बराबर उसकी ओहला करते रहे हैं इसके पहले भी 21 जुलाई को राजपोर्ट का दौरा गुजरात को उनोंने किया था और स्री गांधी इस पीजी द्वारा दी गई बुलेट रेस्टेंट कार का प्रियोग करने की जो सलाह दी गई उसकी भी उन्होंने उहे जाकर उसकी भी उपेख्षा कर दी और फिर से नान बुलेट कार में जाकर वह बैटकर भूने अपनी यास्तरा की अध्यक्षा पिछले दो वरसों में पिछले दो वरसों में 121,121 निर्धारित तथा गैर निर्धारित आंतरिक दौरे यानि इस देश में उनके दौरे हुए हैं जिन में बुलेट रेस्टेंट कार का प्रियोग न करके सौ बार हंडेट टाइम सुरक्षा प्रोटोकोल का उलंगन कर नान बुलेट रेस्टेंट कार का इस्टनाल किया यह उलंगन कांग्रेस पार्टी के अध्यक्षा पतास्त्री राहुल गांधी के कारेयाले के ध्यान में भी लाए गए हैं ध्यक्ष महोदे जब जब इन्हों सुरक्षा जो सेक्योर्टी नार्म्स होते हैं सेक्योर्टी प्रोटोल्स होते हैं जो उनका उलंगन किया है उस पार्टी के अध्यक्षा के भी संग्यान में लाए गए हैं पार्टी कारेयले के भी संग्यान में लाए गए हैं परंत उनके कारेयले से साथ कोई पूचना प् करते हुए बीडेशी दौरों के संबंध में है यस पीजी के प्रस्थान के दो तो मात्र कुछ घंटे ही पहले सुचित करते हैं इस से सुरक्षा संबंध मिर्बंध इन्शूर करने के करने मिके लिए के को इतना समय मिलना चाहिए उत्ता समय या स्की जी मिन पाता है और पिछले दो वर्सों में त्री गांदी शे विडेशी दौरों में 72 दिन बाहर रहे हैं इन 72 दिनों की अबध में यास्पीजी कवर उनके साथ नहीं रखा गया है अब जेश जानना चाहेगा यह सदन जानना चाहेगा कि विडेश पे कहा गये क्यों नहीं उन्हें यह ची कवर लिया यह तो इसलिए विला हुआ उचाहे देश पर रहे हैं असवाद विडेश पर रहे बराबर येस्पीजी कभर इंके साथ रहेगा लेकिन जान बूल कर येस्पीजी कभर को इसी देश में छोड़ देते हैं और वह विदेशों की यात्रा चाहिए येस्पीजी सुरक्षा प्रड़त व्यक्ति को सिक्योपी कभर संसद के अधिनियम के तहट प्राप्त होता है इसी संसद में अध्यक्ष महोड़ येस्पीजी एक्ट बनाया है और ये सुरक्षा प्राप्त व्यक्ति को हर समय सुरक्षा उपलब्द कराने और इसकी सब्सक्राइब करना चाहता हूँ सप्रीम कोट ने आपजर्व किया है किस्पीजी कबर को प्रोटेक्टी से हटाया नहीं जा सकता है इस बोज विद फर्शन अब प्रोटेक्टी उन्हाई से रिपीट करना चाहूंगा जो सप्रीम कोट ने कहा है इस बोज विद पर्शन अब प्रोटेक्टी उन्हाई जो सब्सक्राइब करें और प्रोटेक्टी को यस्पीजी का प्रोफेशनल एडवाईज मानना चाहिए यस्पीजी कबर के बिना विदेश जाना वाक्तों में ना केवल यस्पीजी एक्ट का उलंगन है परन्तु सेम की सुरक्षा के हेट भी यह लापरवाही है और मैं ध्यक्शमोदिया यह भी बतलाना चाहूंगा यस्पीजी का धौरा ता गुजरात का उसी थमने है लेकिन वहां के मुक्षपंति के खिनाफ के कहीं से भी कोई झान कोई नारे अल़ाईजी के लेकिन की का कारण है चे मिदे पारिटी के भी धष्ट है वह वहाँ विरोज बक्ष में है विरोज बक्ष के लेता के खिलाप में ये जनता यहनारे बाजी कर रही है ये निश्चितूर्टे कांग्रेस के लोगों को यह विचार करना चाहिए क्यों इस प्रकार के रालाग पैदा हुए और हर प्रकार की सुरक्षा की विवस्था राजे सरकार में महज्या कड़ाई थी और जो लोग भी पत्थर फेकने वाले थे उनके खलाफ कारवाई की है उन्होंने तुरंत जिरस्तारी की है इसके लिए मैं गुज़ास सरकार को मैं बढ़ाई भी देना चाहता हूँ मैं पुने हर जैक्षिक और जाई इस स्वदन को अगट कराना चाहता हूँ कि सुरक्षा विवस्था में कहीं पर किसी भी प्रकार की कोई भी कमी नहीं रही है मैं जानता हूँ कि सायद कहने ही सकता लेकिन फिर भी मैं यह मान कर चलता हूँ एक सामान राई नितिक कारकरता होने के ना थे के लिए राहुल गांडी गुजराद की बाड़ पीर्स बाड़ प्रभावी शेत्र का दोरा करने के सायद उनकी यह मन्सा रही हो आपना जो राहत वहां की सरकार के दोरा दी जा रही है उसका वह जाया लेंगा लेकिन ऐसा लगता है कि मुझे ऐसा लगता है कि वह वहां की यात्रा जो उन्हों की आपदा राहत का जाया लेने के लिए नहीं बलकि साइड आपदा परेटन के लिए वहां पर जो वह बाहर करने के लिए के लिए सुरक्षा विएस्था के बारे में एक बार और अध्यक्षन हो जिया में कहना चाहता हूँ यह एक घ्रिल है जो एक स्टेंडर आपरेजिंग परशीडियो को फालो करती है और सुरक्षा सारी की सारी उस समय धरी रह जाती है जब सुरक्षा प्राप्त व्यक्ति ही सुरक्षा के सारे नार्म्स का सुरक्षा के सारे सुहाओं का वह उलंगन करना प्रारम्भन कर दे और एक नहीं दो दो बीपी कार उन्हें महया कराई गई थी फिर भी थर्ड पार्टी वह कार में वह जाकर बैठे क्यों ऐसा किया यह हमारी समझ के बाहर है वैं मानता हूं कि राहुल गा कार की कहीं से भी कोई प्थर बाजी होती है तो हम सब के लिए यह चिंता का मिशेह है और धनेरा में पथर चलने के बाद भी नान बीपी कार में वह जाकर बैठ गए राहुल जी की सुरक्षा के प्रती और हेलना की कई बार बातें पंज्यान में आई है और जैसा मैंने पह क्या वो चिपाना चाहते हैं कि जिने की आइस्पी जी के तहट उन्हें बिली है वहौह लेकिन यह बहुत ही विडंबना है कि बराबर यह सब्गी के दोड़ारा भी जो सलाह दिये जाते है जो पीजी पर्टोन होता है उनके द्वारा बरावर उसका उलंगन होता है मनाथ काखा में जो कुछ भी हुआ अध्यक्ष मोरिया निश्ची त्रूप से वह बहुत ही दुर्भागे पूर्टा किसी तरह उसे उचित नहीं ठाराए जापकता है पथर चाहे किसी पर चले अध्यक् कारी करता हो नेता हो कामाजिक संस्कृतिक कार्य करता अत्वा नेता क्यों नहीं हो अत्वा हमारे सेना के सुरक्षा के जमान ही क्यों नहीं हो इसे कदा पी उचित धाराया नहीं यातक्ता और मैं पुनह अंत में अपनी गुजरात सरकार को मैं बढ़ाई देना चाहता हूं कि जो ही इस धक्तना की जानकारी उनके संग्यान में आई तुरंथ गुज्राथ की सरकार ने कारवाई की है नन्यवाद इसक्राइब